पानी पर दिए चला सकते हैं, वो भी एक या दो चम्मच तेल में।
आजकल हाउस वाइफ की ज़ुबान पर एक ही सवाल है कि दिवाली की सफाई कैसे करें। तो आज ना मैं एक ऑल इन वन वीडियो लेकर आई हूँ ट्वेंटी tips के साथ। कर्टेन्स होंगे इसमें शामिल, पंखे हम कैसे साफ़ करें, साथ ही टाइल्स जो बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती हैं बट वाइट टाइल्स को कैसे साफ़ करें। बहुत सारे ऐसे hacks हैं जो आपको इस दिवाली की सफाई में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब की उम्मीद रखती हूँ।
कुछ ऐसी चीज़ें जिनका हम रीयूज़ कर सकते हैं, जैसे कि बच्चों की ये आर्ट्स ए बी सी डी या फिर वन फोर थ्री, जो भी बच्चों की ये छोटे मोटे आर्ट्स आते हैं। और कई बार क्या होता है ना, हम उनको फेंकने लगते हैं, बच्चे नहीं यूज़ करते या फिर ख़राब हो जाते हैं, तो इनका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम इसे करेंगे सफाई, तो देखते जाइए, बहुत ही बढ़िया से टिप लेकर आई हूँ। तो यहाँ पर कोई भी आपको ना कॉटन क्लॉथ इसमें अच्छे से चढ़ा देना है, कोई फेविक्विक की ज़रूरत नहीं है, रीयूजेबल है। आप ये क्लॉथ हमने जो लगाया है इसको फेंक सकते हैं बाद में और फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यू शेप का पता है क्यों लिया है, इसके लिए इसके पीछे भी एक बहुत ही अच्छा सा रीज़न है। सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने क्लॉथ को चढ़ा दिया है और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर रबड़ चढ़ा देंगे जहाँ पर इसका एंडिंग पॉइंट था। बस अच्छे से बांध देना है, और भी ज़्यादा ग्रिप लगानी है तब आप लगा सकते।
तो यहाँ पर हमने जो है अच्छे से इसको जो है रबड़ से बांध लिया है और इसमें आप ना फोम का यूज़ भी कर सकते हैं। ये वाली जो फोम होती है ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होती, तो उस वजह से हमने यहाँ पर कपड़े को अलग से बांधा है। और अब हम क्या करेंगे, आपके घर में कोई भी स्टिक पड़ी हो, कोई लकड़ी की पड़ी हो, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ना तो किसी फेविक्विक का यूज़ किया है, रीयूजेबल है, दोबारा बना भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेक्टिक काम नहीं है। तो इससे हम साफ़ करने वाले हैं ट्यूब लाइट्स को। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ट्यूब लाइट्स हैं, बहुत ईजिली साफ़ हो जाएगी। मैं इसे जो है करती रहती हूँ, बहुत ज़्यादा भी गंदी नहीं है, क्योंकि ट्यूब लाइट एक ऐसा एरिया होता है ना जो एक तो बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर होता है और उससे जो है हम बहुत जल्दी कई बार साफ़ भी नहीं कर पाते। तो इससे ना आप बहुत ईजिली साफ़ कर पाएंगे। बस आराम से कीजिएगा, एक झटके से मत कीजिएगा, क्योंकि जो पाइप है वो ट्यूबलाइट से ज़्यादा टकरा सकता है। तो आप थोड़ा सा ध्यान से बहुत ईजिली इसको क्लीन कर पाएंगे। तो मैं एक बार और आपको करके दिखाती हूँ। इससे सारे जाले, सारी मिट्टी निकल जाएगी। और यहाँ पर अब हम इसका एंड पार्ट देखते हैं। देखिए जो भी गंदगी वगैरह थी वो साइड में आ चुकी है और नॉर्मल आप इसको जो है बा-, बाद में वॉश कर सकते हैं।
अगला टिप भी और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो इस टिप में बहुत सारे tips जो है शामिल हैं। तो इसके लिए जो है हम लेंगे बहुत ही मोटी सी स्पॉन्ज। ये हमने ली थी सोफ़े वाली जो दुकान आते हैं ना, उसमें से बीस रुपए का ये स्पॉन्ज ले लिया था, क्योंकि जो नॉर्मल स्पॉन्ज आते हैं ना बने बनाए, वो इतने ज़्यादा मुझे इफ़ेक्टिव नहीं लगे जितना ये इफ़ेक्टिव लगा। इससे मैं, इसके जैसा मैंने ऑलरेडी बहुत सारे जो है स्पॉन्ज घर पर यूज़ किए थे, तो आपके साथ भी ये शेयर किया।
तो यहाँ पर हम स्पॉन्ज में ना एक छोटा सा गड्ढा कर लेंगे, क्योंकि जिन लोगों को दिक्कत होती है ऊपर चढ़ने की कि हम फ़ैन कैसे क्लीन करें, टाइल्स कैसे क्लीन करें, छत कैसे साफ़ करें, तो एक साफ़ सा स्पॉन्ज आप उन जगहों पर सबसे पहले यूज़ करेंगे जहाँ पर आपको लगता है कि ना ये नॉर्मली आपको जो है वो चीज़ साफ़ चाहिए। तो काले काले स्पॉन्ज का यूज़ मत कीजिए, गंदे का नहीं। तो यहाँ पर आप वाइपर वाला पाइप ले सकते हैं। तो मैंने वाइपर वाला जो है एक टूटा हुआ पाइप था तो हमने वो रखा हुआ था, उसके ऊपर हमने जो है वाइपर तो निकाल दिया था, तो हमने इसको यूज़ कर लिया। तो अब हम क्या करेंगे, इसके साइड में से एक और कट लगा देंगे और ये बिल्कुल आप शार्प कट लगा सकते हैं। आपके घर में कोई जो है रेज़र पड़ा है जो कि बहुत ज़्यादा शार्प है, जैसे मेरे पास ये वाला था, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, हो सके तो चाकू का यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा सा डीपली कट लगाएंगे और इससे क्या होगा ना, आप कोई भी जगह पर जैसे पंखे हैं, पंखे का जो हम विंग है उसके ऊपर इसको आप अच्छे से रख सकते हैं और उसके बाद आप फ़ैन को क्लीन कर सकते हैं। तो ये तो था प्रोसीजर जो मैंने अभी आपके साथ जो है शेयर किया है। बहुत अच्छे से यहाँ पर मैं डीपली कट दे रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा ओपन होगा ना इसका जो है मुंह कह सकते हैं, तो ये बहुत अच्छे से जहाँ पर आप चाहेंगे वहाँ पर ये अच्छे से जो है डल जाएगा। जैसे कि फ़ैन के बीच में हम चाहते हैं कि उसके विंग्स को बहुत अच्छे से ये क्लीन कर दे, तो इस तरह से आपको ना डीपली कट लगाना है, कुछ स्पॉन्ज यहाँ पर कट जाएगा। तो एक साइड ही कट लगाएंगे, दूसरी साइड को आप नॉर्मल रख देंगे क्योंकि हम दूसरी साइड से करेंगे टाइल्स की सफाई। तो सबसे पहले हम वही चीज़ करने वाले हैं। पाइप को यहाँ पर डाल दिया है, बस फिट करना है, किसी भी तरीके से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जो है फ़ैन की सफाई करने वाले हैं। तो मैंने आपको एरिया दिखा दिया है और यहाँ पर हमने जो है फ़ैन को एक साइड से मैंने पहले करके देखा तो आप देख सकते हैं कितनी गंदगी निकली है। दूसरा विंग मैं अपने अभी ना आपको करके दिखाने वाली हूँ कि दूसरा विंग आप कैसे करेंगे। आपको ऐसे अटका लेना है नॉर्मल और उसके बाद ऐसे सफाई कर देनी है बस साइड में से। गीला बाद में करेंगे तो जो जो कालिक है ना वो चिपक जाएगी वाइट वाले पंखे पर, तो आप गीला स्पॉन्ज मत फेरिएगा। गीले स्पॉन्ज से अच्छा कि आप जो है नॉर्मली आप जो गीले कपड़े से बाद में साफ़ कर सकते हैं। तो ऐसे ना आप सारी कालिक को निकाल सकते हैं। मैंने एक विंग को बहुत अच्छे से साफ़ कर दिया था, बहुत ईजिली क्लीन हो जाता है, बट आपको थोड़ा सा ना पेशेंस रखने की ज़रूरत है क्योंकि नीचे खड़े होकर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं ना। आप चाहें तो एक स्टूल की हेल्प ले सकते हैं, आप किसी भी चीज़ की ऐसी हेल्प ले सकते हैं। जैसे जिन लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है खड़े रहने की, जैसे ऊपर चढ़ने की, उनके लिए परफेक्ट है, अच्छे से क्लीन हो जाएगा। बट ये है कि आपको जो गीले कपड़े से अगर साफ़ करना है तो आपको थोड़ा सा ऊपर तो उठना ही पड़ेगा, वरना ये जो नॉर्मली डस्टिंग कह सकते हैं और बीच में से जो रुई रुई ब्लैक आती है वो सारा क्लीन कर देगा।
तो यहाँ पर ना मैं अभी आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा इसके ऊपर जो है गंदगी लग चुकी है, बट बिल्कुल भी डरने की बात नहीं है, बहुत ईजिली क्लीन हो जाता
और इसी को अब हम करेंगे दोबारा से क्लीन। और अब हम करने वाले हैं पीवीसी की सफाई। जी हाँ, पीवीसी की सफाई भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे घर में जो, अ, पीवीसी लगी है ना वो वाइट कलर की लगी है, पर थोड़ी सी ना ब्लैकनेस और येलोनेस आ गई है। तो इसको डीप क्लीन, अ, आज हम करने वाले हैं इसी से। और तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो फ़ैन तो क्लीन हो गया, घर में पीवीसी भी होती है, टाइल्स भी मैंने आपको साफ़ करके दिखा दी हैं, फ़ोटो साफ़ करके दिखा दी हैं, तो और क्या रहता है बाकी तो दीवारें वगैरह हम, अ, क्लीन करते ही रहते हैं, वो तो झाड़ू से ही करनी है या फिर नॉर्मल स्पॉन्ज से भी कर सकते हैं, पर गीला वगैरह नहीं करना। तो डीप क्लीन करने के लिए पीवीसी को आपको क्या करना है, अ, अच्छे से पहले तो उसको वॉश कर लेना है। और इसका ये वाला साइड, अ, जिसको मैंने ना तो कट किया है और ना ही इसके बीच में होल है, इस साइड से मैं पीवीसी को साफ़ करूँगी। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा विनेगर ऐड कर दूँगी। तो मैंने बहुत ज़्यादा, अ, डिप नहीं किया है विनेगर में, बस जिस साइड से साफ़ करना है उसी में हमने विनेगर डाल देना है और थोड़ा सा यहाँ पर बेकिंग सोडा, अ, डाल देना है ताकि जो एक, अ, चमक सी आ जाए और एक्स्ट्रा हमें क्लीनर, अ, लेने की ज़रूरत ना पड़े मार्केट से, और बहुत ज़्यादा हमें वॉश करने की, हाथों को बहुत ज़्यादा जो है, अ, कष्ट देने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए ये वाला हैक मैंने ट्राई किया। और अब हम क्या करेंगे, बस वही स्टिक को दोबारा से इसमें लगा देंगे। तो हुआ ना बहुत ही कमाल का, क्योंकि अगर एक बार फेविक्विक लग जाती है उसको निकालते हैं तो दिक्कत सी आती है ना। तो आप, अ, अ, कभी भी इस वाइपर को अपने वाइपर के रूप में यूज़ कीजिए। जब इस स्पॉन्ज का यूज़ करना है तो इसमें जो है स्पॉन्ज, अ, अ, के साथ इसको यूज़ करके आप बहुत सारी क्लीनिंग कर सकते हैं। तो उस, अ, जो पार्ट को ना अब हम, अ, जो विनेगर वाला पार्ट है ना उससे हम पहले पीवीसी को अच्छे से, अ, चारों साइड से एक बार, अ, जो है साफ़ कर लेते हैं। और बहुत अच्छे से करेंगे, फिर आपको दिखेगा कि थोड़ी-थोड़ी ब्लैकनेस जो है ना वो सारी उतरनी शुरू हो जाएगी और बहुत ही बढ़िया है। विनेगर और बेकिंग सोडा से आपकी पीवीसी टाइल्स को कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। और, अ, बिल्कुल, क्योंकि अगर तो रंगीन है तो बिल तो फिर तो बिल्कुल भी नहीं दिखता। अभी यहाँ पर मैं वाइट पर करके दिखा रही हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और एकदम से ना क्लीन हो जाएगा। वैसे तो अगर आपके जो पीवीसी है बिल्कुल नीचे है ना, तो आप, मैं सजेस्ट करूँगी कि आप बेबी वाइप से भी उसको साफ़ कर सकते हैं, बहुत ईजिली हो जाती है। तो एक बार मैं धो कर ना विनेगर वाला जो स्पॉन्ज है फिर मैं लेकर आई हूँ, ताकि जो भी इसमें ब्लैकनेस और येलोनेस थी जो बाहर आ चुकी है वो भी मैं क्लीन कर दूँ। तो एक से दो बार आपको करना पड़ेगा, पर इससे क्या होगा ना, आपको ना तो स्टूल पर चढ़ने की ज़रूरत है, पंखे, पंखे के लिए तो है क्योंकि उसके जो फर है वो टेढ़े हो जाते हैं, पर पीवीसी के लिए बिल्कुल नहीं होगी, आपको बस, अ, इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से क्लीन कर रही हूँ। तो, अ, मुझे लगा कि थोड़ी सी साइडों में कालिक थी, तो मैंने एक बार और इसको धोकर, अ, फिर से कर लिया है। बहुत ही जैसे मज़ेदार मुझे ये ट्रिक लगी और ना तो मुझे कोई क्लीनर की ज़रूरत पड़ी, ना ही मुझे कुछ सोप वगैरह की ज़रूरत पड़ी। हाँ, इसको आप कपड़े से भी कर सकते हैं, पर ये वाला जो हैक है आपके बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है।
तो बस आप इसको ऐसे ही करेंगे, बिल्कुल इसको ना आपको डाउनवर्ड लेकर आना है, एक जगह स्टिक करके फिर डाउनवर्ड लेकर आएंगे ना तो सारी ब्लैकनेस नीचे की साइड आ जाएगी, फिर आप उसको किसी भी चीज़ से साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही ईजी सा हैक है। तो अब बढ़ते हैं हमारे इसके थर्ड हैक की तरफ, वो है हमारे जो कर्टेन वाला एरिया होता है ना उसके पाइप्स को साफ़ करना, वो भी हमें चढ़कर ही करना पड़ता है। तो हमने वही वाला किया, हमने धो लिया, फिर से जिसमें हमने कट लगाया था बस उससे हमने जो पाइप के बीच में इसको फंसा दिया। और मुझे बिल्कुल भी स्टूल के ऊपर चढ़ने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि इतना बड़ा होल हमने किया है तो ऑलरेडी वो जो कर्टेन के पाइप के साथ स्टिक हो गया और नॉर्मली इसको साफ़ कर दिया कर्टेन के पाइप्स को। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आप इस स्पॉन्ज से साफ़ करना चाहते हैं तो मुझे बताइएगा कि आपको कौन से वाला हैक तीनों में से अच्छा लगा दिवाली के लिए सफाई। अगर आप ऐसे करेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।
अब दिवाली पे पर्दे नहीं धोए तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। पर्दे आपको पता है आजकल कड़े वाले आते हैं, इसमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो चलिए शुरू करें।
और अब हम क्या करेंगे, इन कर्टेन्स को एक, कर लेंगे इकट्ठा। तो इसमें से ये जो कड़े होते हैं ना वो निकल जाते हैं और अगर आप वॉशिंग मशीन में करते हैं तो वो हमेशा निकलते हैं। कई बार हाथ से धोने पर भी निकलते हैं, मैंने कई बार देखा है। पर आज मेरी गारंटी है आपको किसी भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर आप मेरे तरीके से बताए हुए इस तरह से पर्दे को धोते हैं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से पर्दे को इकट्ठा कर लिया है।
तो जब मैं कर्टेन डालने वाली हूँ आप देख सकते हैं, तो इसके साथ हमने ना एक बहुत ही छोटा सा हैक करना है। आपको क्या करना है, कोई भी घर में जो पुरानी सॉक्स है ना उसको ले लेना है और सॉक्स में याद से आपको सर्फ ज़रूर डालनी है क्योंकि जो अंदर वाला पोर्शन होगा ना वो हम अच्छे से बांध देंगे सॉक्स से, तो उसको भी अच्छे से जो है क्लियर करना है। तो, तो थोड़ा बहुत जो दाग वगैरह होगा, जो मैल होगी वो निकलनी चाहिए ना, तो उस वजह से सॉक्स में भी आपको सर्फ ज़रूर डालनी है। और उसके बाद का प्रोसीजर तो बस आप बांध कर उसको डाल दीजिए वॉशिंग मशीन में। साथ के साथ मैं आपको बताती भी जा रही हूँ और शो भी करती जा रही हूँ कि क्या क्या करना है और कैसे कैसे करना है। और अब क्या करेंगे, हमने इसमें डाल दिए हैं जो अपने कर्टेन्स को। आप एक बार में ज़्यादा कर्टेन्स मत डालिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर आप एक बार में सात आठ कर्टेन्स लंबे लंबे जो प्रॉपरली एक होता है ना पूरी विंडो के साथ साथ प्रॉपरली नीचे तक फ्लोर को टच करते हैं जो पर्दे, वो बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। जैसे कि अभी मैंने ये चार पर्दे वही थे, तो मैंने क्या किया, इन चारों कर्टेन्स को अलग डाला है। और जब आप इसमें दस कर्टेन्स डाल देंगे ना तो ऑब्वियस है थोड़ी बहुत जो गंदगी है वो रह जाती है। तो कर्टेन्स को आप बैच में डालिए और सेमी मशीन है आपकी तो उसमें भी आप डाल सकते हैं। बस उसके बाद तो फिर आपको जो है नॉर्मली उसको थोड़ा सा पानी में से तो निकालना होगा क्योंकि जो सर्फ वगैरह होती है डायरेक्ट आप ड्रायर नहीं कर पाएंगे। ये है कि अगर आपके पास ऐसी ऑटोमेटिक मशीन है तो बिल्कुल भी आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
सारे कर्टेन्स को आपको बिल्कुल एज इट इज़ ही करना है। बस आपको ना कोई कपड़ा ले लेना है। अगर आप रबड़ से इसको करते हैं ना, कई बार रबड़ एक साथ जो है फंस जाती है और कई बार टूटने का भी ख़तरा रहता है। तो वैसे तो सॉक्स नहीं निकलती है, पर मैं प्रेफर करूँगी कि आप इसको किसी कपड़े से बांध लें।
अब क्या करेंगे, हमने वॉशिंग मशीन में डाल दिया है। अब बारी आती है कि इसकी सिलवटों को कैसे निकालें। सिलवटें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि जो हमें धोने के बाद अगर आयरन करना पड़े या फिर बाहर से काफ़ी महंगे एक एक कर्टेन काफ़ी महंगे प्रेस होते हैं, तो इस दिक्कत से आप छुटकारा पाएंगे इस बर्फ़ से। जी हाँ, जब हम आइस क्यूब्स डालेंगे ना अपनी वॉशिंग मशीन में, तो आइस क्यूब्स जो होगी ना वो पर्दों को सिलवटें नहीं आने देगी। और यकीन मानिए पूरी एंड तक वीडियो देखेंगे ना, जब मैं कर्टन्स को बाहर निकालूंगी तो आपको ये दिक्कत बिल्कुल नहीं आने वाली है। तो अब क्या करेंगे, इसमें कम से कम दो ट्रेस तो डालनी है, क्योंकि चार पर्दे थे। अगर आप छः सात पर्दे इकट्ठे डाल रहे हैं तब आप जो है ट्रेस ज़्यादा डालेंगे। ये नहीं एक दो आइस क्यूब से काम चल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको कम से कम दो ट्रेस तो डालनी पड़ेंगी। आपके सामने मैंने दो ट्रेस डाली हैं और उसके बाद मैंने मशीन को लगा दिया है।
तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मेरी है ऑटोमेटिक मशीन, तो मैं फ़ज़ी मोड पर इसको अप्लाई करूँगी। तो ये जो बाकी के बटन्स हैं ना, अगर तो हमने सोक करने थे कर्टन्स को तो पहले सोक करने के लिए इसको 10 मिनट के लिए रख देते, उसके बाद जो है मशीन को स्टार्ट कर देते। पर मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करने वाली हूँ। डायरेक्ट फ़ज़ी पर लगाएंगे और उसके बाद जो है मशीन अपने आप सारा काम कर लेगी और अच्छे से पर्दे धुल जाएंगे। तो आफ्टर वॉश आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रिज़ल्ट मिला है। तो बिल्कुल अच्छे से पर्दे धुल गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सॉक्स आप ही के सामने मैं सारे कर्टन्स की उतार कर दिखाऊंगी। तो जो हमने इसके ऊपर कपड़ा बांधा था पहले तो मैं उसको निकाल देती हूँ और उसके बाद कर्टन अभी हम देखते हैं जो सॉक्स में जो हमने डाली थी ना सर्फ, वो भी अच्छे से धुल गई है, बिल्कुल सॉक्स अंदर से साफ़ है। और उसके बाद इसमें से जो भी कड़े हैं ना वो एज इट इज़ ही हैं, वो बिल्कुल नहीं ख़राब हुए हैं, ना ही बाहर आए हैं। और उसी के साथ ही जो भी मैल और गंदगी थी वो ईज़िली निकल गई है। तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत करने वाली या सोचने वाली बिल्कुल बात नहीं है। तो पहला तो हमारी दिक्कत यही थी कि इसके कड़े निकल जाएंगे, वॉशिंग मशीन में डालेंगे तो पर्दे ख़राब हो जाएंगे और जो ये गंदे रहेंगे, अच्छे से साफ़ नहीं होंगे अगर हम इसे किसी चीज़ में डाल देंगे। तो ये देखिए कितना बड़ा पर्दा था। इसी के साथ ही मैं आपको सेकंड वाला भी अभी ओपन करके दिखाती हूँ। तो मैंने जो कर्टन्स आपके सामने बांधे थे ना, तो मैं आप ही के सामने इसको ओपन करके दिखाऊंगी, एक नहीं दो दिखाऊंगी। और फिर आप खुद कहेंगे कि नेक्स्ट टाइम से हम क्यों इतना प्रेशर ले रहे थे कर्टन्स को साफ़ करने में, धोने में। तो आप भी यही वाला तरीका ज़रूर आजमाइएगा। और अभी आप ही के सामने मैं सेकंड वाला भी ओपन कर रही हूँ।
तो ये देखिए कितना बढ़िया रिजल्ट मिला है। एज इट इज़ ही पर्दे हैं पर अच्छे से धुल भी गए हैं। और अगर आप इससे गंदे से गंदा पर्दा जो है वो साफ़ कर सकते हैं और यही मेथड अपनाइएगा, बस ज़्यादा गंदा हो तो थोड़ी ज़्यादा सर्फ डाल दीजिए अंदर से। और, और उसके बाद आप देखिए एक भी जो इसमें कड़ा था वो बिल्कुल नहीं निकला और बहुत अमेजिंग से जो है रिज़ल्ट्स मिले हैं। तो ट्राई आउट ज़रूर करें। और अब हम आते हैं तीसरी दिक्कत जो हमें आती है वो होती है कि सिलवटें पड़ना। तो मुझे तो बिल्कुल भी सिलवटें नज़र नहीं आई बर्फ़ की वजह से, और बर्फ़ भी घर में इजीली मिल जाती है। बहुत अमेजिंग से रिज़ल्ट मिल रहे हैं और बिल्कुल भी ऐसा मुझे नहीं लग रहा है कि इसमें सिलवटें हैं या कुछ है। अगर कॉटन के भी हैं तब भी आप ये ट्राई कर सकते हैं। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। अब मैं आपको ना इसको सूखने के लिए डालने के बाद दिखाती हूँ। तो ये सूखने के लिए डाला है मैंने और ये देखिए बिल्कुल भी सिलवटें नहीं है। मैंने कुछ को प्रॉपरली जो है इसमें वे में दिखाया है आपको और कुछ को मैंने ऐसे ही डाल दिया तब भी उसमें सिलवटें नहीं पड़ी। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
तो आज ना मैं आपको एक सफाई वाला क्लीनर बताना चाहती हूँ। ये ओपन भी हो जाता है जैसे शुरू में आपको दिखा। जैसे अभी चल रहा है गर्मियों का सीज़न, बार बार हमें कुछ ऐसी चीज़ों की सफाई करनी पड़ती है जहाँ से हमें ना झाड़ू से जो है सामान नहीं निकलता और धूल मिट्टी नहीं निकलती, तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर है, बहुत अच्छे से साफ़ कर देता है। छोटू सा है और बार बार निकाल कर आप इसको साफ़ कर सकते हैं और वॉशिंग मशीन में भी आप इसे धो सकते हैं, हाथों से भी धो सकते हैं। और जहाँ जहाँ आपको लगता है ना कि हाथ नहीं जाएंगे तो वहाँ वहाँ ये जो है चला जाता है। तो हम क्या करते हैं, इसे जाली वगैरह की सफाई भी कर लेते हैं। तो ऑल इन वन है, आप इसको ज़रूर जो है अमेज़ोन पर जाकर परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप घर का कोई ना कोई जुगाड़ इसके लिए भी लगा सकते हैं। मुझे अच्छा लगा, हमारे घर में यूज़ किया जाता है तो मैंने सोचा आपके साथ भी इसको शेयर कर दूँ। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से ये ओपन भी। अगर मैं कहूँ इस दिवाली आप पानी पर दिए चला सकते हैं, वो भी एक या दो चम्मच तेल में, तो आपको कैसा लगेगा? इससे आपके तेल की बचत भी होगी और बहुत ही ज़्यादा ये आकर्षक भी लगता है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एल्यूमिनियम फॉइल। वैसे तो ये जो प्लास्टिक के कवर चढ़े हुए होते हैं जिस पर आग नहीं पकड़ती, कोई भी ऐसी चीज़ का जो शीट है वो ले सकते हैं। मेरे पास ऐसी कोई शीट अवेलेबल नहीं थी तो मैंने सोचा इसको एल्यूमिनियम फॉइल के ऊपर भी हम करके देखते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम फॉइल के हमने बहुत सारे hacks किए हैं, उसमें मुझे पहले से ही पता था कि इसको आग नहीं पकड़ती है, तो मैंने सोचा इसको ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, एल्यूमिनियम फॉइल के छोटे-छोटे टुकड़े काट लेंगे। आपके हिसाब से आप जैसा मर्जी इसको शेप दे सकते हैं। तो ये बिल्कुल आपको पता है ना एकदम से इकट्ठा हो जाता है, तो इस वजह से मैं इसको नॉर्मली शेप दे रही हूँ। जो हम स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप में आता है आप बिल्कुल वैसे दे सकते हैं।
आप इतने आकार का इसको काटिएगा ताकि जब आप इसको पानी में रखें ना तो ये डूबे नहीं। और सेकेंडली इसके बीच में हमें करना है होल, तो बहुत ज़्यादा छोटा मत रखिएगा, आप इससे बड़ा भी रख सकते हैं। तो मुझे इतना साइज़ ना डिसेंट लगा, इससे ज़्यादा बड़ा रखेंगे ना तो शायद अच्छा ना लगे। और फूल पत्तियों से आप इसको अच्छे से जो है जो सजा सकते हैं जब दिवाली वाला दिन आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, हल्का सा कोई भी हल्का सा मैंने गर्म कर लिया वैसे चाकू को, आप चाकू की हेल्प से या किसी पेन की हेल्प से ना इसके बीच में होल करेंगे। छोटा सा होल कीजिएगा, ज़्यादा बड़ा होल नहीं करना है। अभी मैं ना आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ कि आगे क्या-क्या करेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल लेनी है हमें जो हमारे घर में रुई आती है वो। तो आपके घर में जैसी रुई यूज़ होती है बिल्कुल वैसी आप करेंगे। बस रुई का सिरा हमें ना इसके होल में से नीचे की साइड से ऊपर कर लेना है और बस हमें यही करना है बहुत अच्छे से। बस इसको ना टिकाना बहुत अच्छे से ज़रूरी है। और एक बार जो है हम बात का ध्यान ज़रूर रखेंगे कि पानी में डिप किया हुआ आप दोबारा यूज़ नहीं करेंगे। मतलब कि रुई जो ऊपर वाली रुई है जिसका सिरा ऊपर की साइड निकला होगा ना, अगर उसमें पानी लग गया है तो आप उसको यूज़ मत कीजिएगा, वो ज़्यादा टाइम के लिए नहीं जलेगी। मैंने इसको पहले करके देखा था तो अपने जो है एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। जो गीला हो जाए उसको बाहर ही निकाल दीजिएगा। नॉर्मल जो दिए आते हैं ना उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बस अब हम क्या करेंगे, सारी बत्तियों को जो सिरा है ऊपर का अच्छे से ऑयलिंग कर लेंगे ताकि उसमें आग बहुत अच्छे से जल सके। अब यहाँ चार पांच मैंने जो है यहाँ पर दिए बनाए हैं पानी वाले, तो इसमें हम चार जो है चम्मच ही जो है तेल डालेंगे पानी में और उसी के ऊपर ये जो एल्यूमिनियम फॉयल है उसको रखेंगे। तो यहाँ पर मेरा बेटा बहुत ज़्यादा <laughs> जो है इसमें क्यूरियोसिटी जागी हुई थी कि ये क्या कर रही है मम्मी। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें लगा देंगे आग। बस इतना ध्यान रखना है, एक जगह पर सेट करके रख दीजिए जहाँ पर भी आप इसको रखना चाहते हैं। बार बार हिलाएंगे तो पानी ऊपर नीचे होगा और जो आपकी बत्ती है, जो दिए की बत्ती कह सकते हैं, उसके ऊपर पानी चला जाएगा तो दोबारा बुझ जाएंगे, जैसे कि मेरे साथ अभी हुआ। ये जो बुझा है ना इसी वजह से हुआ है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, जैसे ही जैसे दिवाली वाले दिन आपको दिए जलाने हैं तो आपको बस साइड में इसको रख देना है जहाँ पर आप इसको बार बार नहीं छेड़ेंगे। तो ये छोटा सा हैक मैंने सोचा फटाफट से आपके लिए बता देती हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
उम्मीद है दिवाली की सफाई के कोई ना कोई टिप आपको इसमें से पसंद आए होंगे। ये गिने चुने सभी के बीच में इंक्लूड ट्वेंटी tips थे। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।